Good morning dear students, welcome to Professor S P Goyal IAS classroom. प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी को पता है कि मैं तीन चार दिन वीडियो नहीं बना सका, ज़्यादा बीमार होने की वजह से। अब मैं जैसे ही हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुआ हूँ, अब मैंने आज पहला ही दिन है घर पे, और अब ये पॉसिबल नहीं है कि मैं फॉर्मल वीडियो उस तरह से जैसे आ रही थी वो लेके आऊँ, लेकिन क्वालिटी वही है। मैंने सुबह तीन घंटे लगाए न्यूज़पेपर पे, सारे क्वेश्चन नोट किए और आपको सारा न्यूज़ एनालिसिस और क्वेश्चंस इसमें डिस्कस करूँगा ऑडियो के माध्यम से, ताकि आपको किसी तरह का भी कोई ऐसी प्रॉब्लम ना आए current affairs में। और पिछले भी जो है ये तीन चार दिन के ये सारे कवर करूँगा मैं, आपने बिल्कुल नहीं घबराना। और मेरे क्वेश्चन उसी तरह से क्वालिटी देखना आप आज भी। तो इसलिए अभी तीन चार दिन मैं अपने बेड से ही करना चाह रहा हूँ, ताकि उस तरह से फॉर्मल जो है वीडियो नहीं बना पाऊँगा। तो अब हम चलते हैं आज के The Hindu पे। सबसे पहले देखिए आप वर्ल्ड पेज पे चलिए आप, चिल्ली वाइल्ड फायर। अब आपको चिल्ली के साथ पेयर बना देंगे वाइल्ड फायर में। चिल्ली में क्या प्रॉब्लम है इस समय, क्यों इमरजेंसी लगाई है उन्होंने सेंट्रल और साउथर्न पार्ट में, कंट्री में, पार्ट्स ऑफ द कंट्री में क्यों इमरजेंसी लगाई है, वो वाइल्ड फायर की वजह से। दूसरा मैंने इसमें निकाला है रशियन कॉस्मोनॉट ओलेग कोसेनेंको, इन्होंने जो है वर्ल्ड में ये ही the first cosmonaut, Russia space agency का है, रोस्कोमोस का ने, वहाँ पे इसने एट सेवेंटी एट से ज़्यादा दिन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में बिताए हैं। कभी-कभी ऐसा प्रिलिमिनरी पूछ लेते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं आज के हिंदू के एडिटोरियल पे। एक क्वेश्चन मैंने एडिटोरियल से निकाला है आज। अब देखिए इंडिया श्रीलंका रिलेशंस पे, इसमें एक ही मुझे समझ आया प्रिलिमिनरी के लिए, ये आपने आर्टिकल पढ़ना है, इसमें समझने की कोई ऐसी बात नहीं है। इसमें जो तमिलनाडु फिशरमैन हैं उनकी प्रॉब्लम बताई गई है। सबसे पहले तो आपने देखना इसमें एक लोकेशन दिया है डेल्फ्ट आइलैंड, डेल्फ्ट आइलैंड या निदुनथीवु आइलैंड, ये कहाँ पे है? ये श्रीलंका में है, जहाँ पे ये प्रॉब्लम रहती है। हमारे जो फिशरमैन हैं वो उधर चले जाते हैं, वो उनको अरेस्ट कर लेते हैं। और ये इसमें आपने ये प्रॉब्लम पढ़नी है भी क्यों अरेस्ट करते हैं, ये क्या प्रॉब्लम है, ये ये खास करके तमिलनाडु के और पुडुचेरी के। इसमें क्या रोल है, एक तो डीप सी फिशिंग अलाउड है इंडिया में, इंडिया ने जो ना ब्लू रेवोल्यूशन स्कीम में डीप सी फिशिंग को अलाउ किया हुआ, लेकिन जो बॉटम सी फिशिंग है वो अलाउड नहीं है।
अब इसमें ये भी लिखा हुआ है कि international maritime boundary line is only nine nautical miles, और ये आपने देखना है कि Tamil Nadu maritime fishing regulating act 1983 का है। यहाँ मैकेनाइज्ड फिशिंग है ना जो, they are not permitted beyond three nautical miles from the coast. तो ये आपने ना इसमें देखो आप और इसको नोट्स में लिखते जाओ। सिंस डिस्टेंस बिटवीन धनुषकोडी, मैंने पहले भी बताया आपको, धनुषकोडी हमारे इंडिया में है और इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन ये सिर्फ नौ नॉटिकल माइल का डिफरेंस है इनका। तो हमारे जो फिशरमैन हैं वो आगे चले जाते हैं, जिससे ये जो नॉर्दर्न श्रीलंका के जो फिशरमैन हैं वो और उनकी जो नेवल है वो अरेस्ट कर लेती है, और ये बड़े पुराना चलता आ रहा है। तो this is a great problem with fisherman. तो ये इंडिया श्रीलंका के रिलेशन में लाइन लिखने की है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए बहुत अच्छा आर्टिकल आपका मेन एग्जामिनेशन के लिए 10 से 15 नंबर का, मैं हमेशा एक्सपेक्ट करता हूँ इस क्वेश्चन को। ये मैंने आपको कई वीडियो में बताया कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट है ना हमारा, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर अल्टरनेट ईयर पे क्वेश्चन आएगा आपका, प्रीलिमिनरी भी मेन में भी। अब डाटा पॉइंट पे आइए आप, ओपिनियन पेज पे डाटा पॉइंट पे आइए। Panchayats earn only one percent of their revenue through taxes. भाई इसमें मेन जो डिस्कस किया गया है ना वो हमारा पंचायत का सिस्टम है ना जो, उसकी डिसेंट्रलाइजेशन, खास करके फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, उसकी बताई गई है ये समस्या कि भाई ग्रांट्स कहाँ से आती है। अब इसमें देखिए 80% जो रेवेन्यू है पंचायत का सेंट्रल गवर्नमेंट की ग्रांट से आता है, 15% स्टेट गवर्नमेंट से आता है, और जो ये फाइनेंस कमीशन है वो डिवॉल्व करता है फंड्स पंचायत को, कुछ फंड्स को जो सेंटर से आते हैं ना उसके थ्रू आते हैं। अब इसमें मेन इंपॉर्टेंट ये है कि आपको ये पता होना चाहिए इसका ग्रांट कहाँ कहाँ से आती है, सेंटर से कितनी आती है, स्टेट से कितनी आती है ऑन एन एवरेज। देन फिर ये इनमें बताया है कि पंचायत जो है उनका क्या टास्क है, agriculture, rural housing, water management, rural electrification, health care, sanitation, और कई जगह जिला परिषद रिस्पॉन्सिबल है स्कूल, हॉस्पिटल, डिस्पेंसरीज और माइनर इरिगेशन के लिए। यदि जब पंचायत के पास अपना रेवेन्यू एक परसेंट के करीब है तो इसलिए उनकी ऑटोनॉमी पे भी इंटरफेरेंस होती है। Most panchayat suffer from interference from the top level, top two tier system of Panchayati Raj, interference है।
तो इसलिए फिर आगे आप देखिए कि इन्होंने दिया है कि अंडर राष्ट्रीय ग्राम स्वराज्य अभियान स्कीम 2023 में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, पंचायत की ट्रेनिंग के लिए जो है कोई फंड नहीं मिला। मतलब इसमें जो बताया गया वो है फंड की कमी हमेशा से। They there have been financial crunch in all panchayats. Development इसलिए जो है डिसेंट्रलाइजेशन पूरी तरह से जो इम्प्लीमेंटेशन है वो नहीं हो पाई। तो इसमें अब आगे पैरा में देखिए आरबीआई ने बताया है कि there is need to promote greater decentralisation and empower local leaders and officials. और इसमें बड़ा अच्छा लाइन लिखी है, जो ये लिख, ऐसे लिखोगे ना आप तो आपके दस में से मैंने बताया साढ़े सात नंबर आएँगे। Panchayat panchayat can earn through taxes on profession and trades. Panchayat की अपनी इनकम कहाँ कहाँ से होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। इंडिविजुअल इनकम पंचायत की कहाँ से है। Taxes on profession, trades, land revenue, stamps, then registration fee, taxes on property and service tax. ये पंचायत के डिफरेंट हेड्स हैं जहाँ से इनको इनकम आती है, लेकिन वो भी सिर्फ एक परसेंट। तो ये आर्टिकल इसलिए इम्पोर्टेंट है, इस तरह से पूछ लेते हैं। जैसे अब क्वेश्चन देखिए, मैंने बना दिया question, 80% of the revenue of the panchayat was from central government, 15% from state government. यदि ये आर्टिकल हमें नहीं पढ़ा होता तो हमें नहीं अंदाज़ा होता। ये तो अंदाज़ा हो सकता है भी सेंटर का ज़्यादा हो, होगा, कभी लगेगा स्टेट का ज़्यादा आता है फंड्स, तो हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते किसी क्वेश्चन में। तो ऐसे क्वेश्चन डाटा पॉइंट से मैंने आपको बताया, एक या दो क्वेश्चन आपके मेन में सीधे आएँगे, ठीक है। अब नेक्स्ट टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट पे देखिए, on Uttarakhand UCC uniform civil code. अब उत्तराखंड सरकार असेंबली यूसीसी एक्ट लाने जा रही है, यूसीसी बिल पास करवाने जा रही है, असेंबली में करने जा रही है। अब ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, ऐसे आर्टिकल बहुत सारे मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। अब देखिए पहले सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, what does a UCC aim to do. अब इसमें यूसीसी का बताया गया, दो लाइन लिखनी है आपने सबसे पहले इंट्रोडक्शन में। UCC seeks to create a uniform set of laws to replace the distinct personal laws of every religion pertaining to subjects such as marriage, divorce, adoption and inheritance. This stems from Article 44 of the Constitution. आपने इतना लिख दिया तो एग्जामिनर समझेगा भी कितना संकुचित फॉर्म है, कितना ब्रीफ फॉर्म है, कितने हर वर्ड आपका जो है बोलता है।
ये दो तीन लाइन आपने लिख दी, एग्जामिनर समझ जाएगा ही और she is very intelligent, critical way से लिखते हैं। ठीक है, अब इस आर्टिकल को पूरी तरह से आपने दो बार पढ़ना है, समझने की कोई बात नहीं है, नोट कर बनाने हैं इसमें से। एक तो आर्टिकल 44 हमेशा पता होना चाहिए आपको। अब ये क्यों ज़रूरी है, उत्तराखंड सरकार अब जो है और दूसरी गुजरात गवर्नमेंट और ये जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट वो लाने जा रही हैं, ये सेंटर क्यों नहीं ला रही है? एक आप ये ध्यान रखना, जितना मैंने ये सब्जेक्ट बोले हैं, marriage, divorce, adoption, inheritance, will, जितने भी हैं ये, ये सब कंकरेंट लिस्ट में है। मीन्स सेंटर भी बना सकती है इस पर कानून और स्टेट भी बना सकती है। ठीक है, तो एक तो ये पता होना चाहिए आपको। एक आर्टिकल 162 इसमें दिया गया है, वो आपने देखना है। एक इसमें बहुत अच्छी लाइन लिखी है दो तीन, कि भाई सुप्रीम कोर्ट की क्या इंटर वो है। जबकि सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारे पिटीशन है इस पे, यूसीसी पे, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि bench headed by CJI dismiss all petitions by observing that these issues fall within the exclusive domain of parliament. आपको सुप्रीम कोर्ट की स्टैंडिंग का पता होना चाहिए, यूसीसी में क्या है, ये ऐसे निकालने हैं आपने। और ये जितने लिखे हैं ना इसमें आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, ये कैसे वायलेट हो रहे हैं, ये सारे आपने शाहबानो बेगम केस था जो कि राजीव गांधी गवर्नमेंट ने जो ना अंडू कर दिया था पार्लियामेंट में, तो ये आपको, और इसमें जो है मोटे मोटे जैसे सरला मुदगल केस है, इससे रिलेटेड है, तो ये सारे आपको पता होना चाहिए। और कौन से स्टेट लिस्ट में करंट करंट में है, ये बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। और लॉ कमीशन ने क्या कहा है, लॉ कमीशन की क्या स्टैंडिंग है, सबसे इंपॉर्टेंट तो यह है कि आर्टिकल 44 कहता है कि यूसीसी बनना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल जो है ये ऑब्लिगेशन है गवर्नमेंट पे। और इसमें क्या अब आगे इम्प्लीमेंटेशन में क्या दिक्कतें आ सकती हैं, क्या चैलेंजेज हैं, ये सारा आपने इससे नोट्स बनाओगे तो मैंने आपको बताया आपके मार्क्स आएंगे फुल, अदरवाइज 50% मार्क्स आएंगे भी नहीं आएंगे आपके, 25% मार्क्स में छोड़ देगा एग्जामिनर, क्योंकि सब एक सा सा लिखेंगे स्टडी मटेरियल से मिलता जुलता सा। लेकिन ये जब न्यूज़पेपर से आप लिखोगे तो क्रिटिकली अपना आप लिखा जाएगा, एनालिटिकली। ठीक है, इस आर्टिकल को पढ़ के इसमें से नोट्स बनाइए आप, और अपने आगे आता रहेगा ये आर्टिकल पूरे साल आते रहेंगे यूसीसी पे, और वैल्यू ऐड करते जाइए। तो क्वेश्चन मैंने देखिए, इसमें क्वेश्चन सिंपल दिया है मैंने, marriage, divorce, infants, minors, adoption included in current current list, कौन current list of seventh schedule of the constitution. ठीक है, अब हम चलते हैं आज के Indian Express पे।
अब Indian Express में तीन ही आर्टिकल हैं। सबसे पहले हम चलते हैं हमारा फेवरेट पेज एक्सप्लेन्ड पेज। इसमें लेफ्ट में आप देखिए नॉर्दर्न आयरलैंड पे इतना सुंदर आर्टिकल है, इसमें से एक क्वेश्चन आपके प्रिलिमिनरी में आ सकता है। मैंने क्वेश्चन, आप इसे अच्छी तरह से पढ़िए और दो बार पढ़िए। मैंने इसको दो बार पढ़ने के बाद ये क्वेश्चन मेरा कितना अच्छा क्वेश्चन निकाला है मैंने। ये देखिए, Good Friday Agreement of 1998 gave Northern Ireland a unique system of governance. Then Stormont, ये आपने भी फर्स्ट टाइम सुना होगा, मैंने तो फर्स्ट टाइम सुना है ये। Parliament building in Belfast, Stormont is the seat of Northern Ireland Assembly. अभी तक तो मैं ये मानता था नॉर्दर्न आयरलैंड और आयरलैंड एक ही कंट्री है, नहीं, आयरलैंड ईयू का पार्ट है, नॉर्दर्न आयरलैंड जो है ये अलग से गवर्नेंस है। देखिए Windsor framework of 2023, अब ये आपसे पूछ लेंगे प्रिलिमिनरी में, Windsor framework of 2023, 99% लड़ बच्चे ने तो पढ़ा ही नहीं होता ये Windsor framework. It introduced a system of green lanes for goods that would stay in Northern Ireland. इसमें दो तरह की लेन बनाई इन्होंने, एक तो जो ग्रीन लेन्स है, एक जो रेड है लेन्स है। रेड लेन्स में जो ना अलग से पैरामीटर हैं, स्ट्रिक्ट हैं नॉर्म गुड्स के जाने के। Then under new deal green channel is now UK internal market channel. अब ये यूके की internal market channel green channel, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन कितना मुश्किल है ये, अदरवाइज यदि नहीं पढ़ा हो तो ये क्वेश्चन कोई कर ही नहीं सकता। और एक बार आपने पढ़ लिया ये एक्सप्लेन्ड पेज पे, आज आज ये हिंदू में भी आया हुआ है, लेकिन एक्सप्लेन्ड पेज पे बड़ा ही जो ना क्रिटिकल वे से आया है। कितना अच्छा आर्टिकल आया है, देखिए आप इसको दो बार पढ़िए और इसके नोट्स बनाइए, अदरवाइज तो बिना नोट्स के तो फ़ायदा ही नहीं है, भूल जाएंगे आप। उसके बाद इसके साथ ही आर्टिकल है एक्सप्लेन्ड पेज पर डीलिंग विद गवर्नमेंट डेट और पब्लिक डेट। भाई जो हमारी ग्रोस फिस्कल डेफिसिट है ना, हमारा जो F R B M act है उसके अनुसार तीन परसेंट ऑफ जी डी पी होनी चाहिए। पब्लिक डेट पर जब भी क्वेश्चन आएगा तो इस तरह के आर्टिकल काम आते हैं। और हमारा इकोनॉमिक्स बड़ा वीक है, इसलिए वीक रहता है कि हम ऐसे आर्टिकल नहीं पढ़ते न्यूज़पेपर के, हम सीधा जो ना स्टैटिक मटेरियल पढ़ते हैं सारा इकोनॉमिक्स का, एन सी ई आर टी या दूसरा। तो ये आर्टिकल आप पढ़ेंगे तो पब्लिक डेट एकदम समझ आ जाएगा आपको, कैसे फिस्कल डेफिसिट कम हो सकती है सेंटर की, कैसे बोरोइंग होती है, ये सारा जो ना उससे आप इस आर्टिकल को प्लीज़ पढ़िए। देन एक आर्टिकल और है इकोनॉमी पेज पे, ऐसे आर्टिकल जो है फिर जो है पुनः हम पढ़ते नहीं, डिस इन्वेस्टमेंट पे है। ये डिस इन्वेस्टमेंट हमारा जो है गवर्नमेंट की पॉलिसी है, दीपाम के थ्रू होता है, दीपाम जो डिपार्टमेंट पब्लिक इन्वेस्टमेंट का, उसको दीपाम कहते हैं, और वो देखना आपने किस मिनिस्ट्री के अंडर है। Disinvestment not a panacea for fiscal deficit, page 13 देखिए, इकोनॉमी पेज Indian Express का, इसको आप 2-3 बार पढ़िए, इसमें जो लाइन आपको समझ आती है वो नोट कर लीजिए। मान लीजिए डिसइन्वेस्टमेंट पाता है ना, तो इस तरह की लाइनें पूछी जाती हैं कि डिसइन्वेस्टमेंट जो है वो फिस्कल डेफिसिट को कैसे कम कर सकती है। कितना अच्छा आर्टिकल है ये, मेन भी पूछ सकते हैं ऐसे आर्टिकल, यही मुश्किल होता है आपके पेपर में, आपको ये मुश्किल लगते हैं क्योंकि ये न्यूज़पेपर से होते हैं ऐसे चीज़ें। तो आज के लिए मैं समझता हूँ कि मैंने सारे ही जो है दोनों न्यूज़पेपर से अच्छी तरह से पढ़ के क्रिटिकल एनालिसिस करके आपको सारे क्वेश्चंस और एनालिसिस करके बता दिया। आपने जो अच्छे आर्टिकल उनको दो दो तीन तीन बार पढ़ के उनके नोट्स बना लीजिए please. Thank you very much.